हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप लोग स्वस्थ हैं। आज की ये मेरी मिठाई चैलेंज बेस पे मेरा भाई बोला कि आज बिना गैस जलाए बिल्कुल घर के बेसिक सामान से मिठाई आपको बनाना, वो भी पाँच मिनट में बिना गैस जलाए बनाना है। मार्केट जैसा लुक हो, मार्केट जैसा टेस्ट टेक्सचर हो। तो आज हम बनाना स्टार्ट करते हैं अपने भाई अपने भाई का चैलेंज एक्सेप्ट करके बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम वन फोर्थ कप ले लिए हैं, घर की मलाई है, दूध की मलाई है। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। आप फ्रेश क्रीम भी यहाँ ले सकते हैं अगर मलाई नहीं है तो, नहीं तो घर की दूध की मलाई हो, ठंडा हो जाए दूध फिर उसका मलाई आप निकाल लीजिए इस तरीके से। अब इसे बिल्कुल अच्छे से हम मिला लेंगे। अब यहाँ पिसी हुई चीनी लेंगे। पिसी चीनी नहीं है आपके पास तो आप जो चीनी साबुत होती है उसे पीस लीजिए। आधा कप पिसी चीनी ले लीजिए। अब इसे हम मिलाएंगे अच्छे से, बिल्कुल क्रीम टेक्सचर तक इसको मिलाएंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। एक साथ सारा चीनी नहीं डाल देंगे, नहीं तो एक गुठली बन सकती, इसीलिए पहले थोड़ा सा चीनी डाल के अच्छे से मिलाएंगे, फिर उसके बाद में इसमें चीनी और डाल देंगे जो बचाए हैं। इस तरीके से बिल्कुल मलाई बन जाएगी। आप इस तरीके से बनाएंगे बिना गैस जलाए और आप देखेंगे मेरा चैलेंज भी कितना अच्छा बनता है ये मिठाई। आपको भी अगर ऐसे चैलेंज मिले तो ये मिठाई बना सकते हैं। अब इस तरीके से हम पूरा मिला लेंगे, बिल्कुल क्रीम बन गया। इस तरीके से आप बनाएंगे तो आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रीम जैसा ये बन गया। अब इसमें हम छोटी इलायची डालेंगे, पाँच से सात कार्डिमन पाउडर आप ना हो तो डाल सकते हैं, इसमें छोटी इलायची कूट के भी डाल सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे टेस्ट के लिए। इसमें डालेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब यहाँ पे हम गरी का बुरादा लिए हैं, कद्दूकस करके भी आप इसमें गरी ले सकते हैं अगर साबुत गरी हो तो। अब इसे आधा कप लिए हैं, अब इसमें मिक्स कर देंगे, पूरा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा बचा लेंगे। अब इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। आज बिना गैस जलाए मिठाई बनाना, वो भी घर के बिल्कुल बेसिक सामान से आप इस तरीके से बना सकते हैं। अगर मेहमान भी आपके घर आ रहे हो बहुत जल्दी तो आप इसे पाँच मिनट में बना सकते हैं। अब यहाँ पे भुना चना लेंगे, आधा कप गरी का बुरादा था, आधा कप चीनी का पाउडर था, तो एक कप यहाँ पे हम भुना चना लेंगे। भुने चने को अब हम इसे पीस लेंगे, बहुत आसानी से पीस जाता है। अब इसे हम इस तरीके से पीस लेंगे। अगर भुना चना नहीं है तो आप बेसन भी ले सकते हैं, उसे भून सकते हैं इस तरीके से। अब बिल्कुल फाइन पाउडर इसका बनाना बहुत आसानी से पीस जाता है। अब हम इसमें मिलाएंगे भुना चने का पाउडर। अब अच्छे से इसे मिला लेंगे।
बहुत टेस्टी मिठाई लगती, आप इसे बनाएं इस तरीके से, बहुत ही अच्छी लगती है, बिना गैस जलाए बनाएंगे। अब इसे हम हाथ से मिक्स कर लेंगे, इसमें पानी का यूज़ नहीं करना है, हाथ से मिला लेंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा दूध डालेंगे, केसर वाला दूध है, आप इसमें नॉर्मल दूध भी डाल सकते हैं। अगर केसर नहीं है तो आप इसमें नॉर्मल दूध भी डाल सकते हैं। एक साथ सारा दूध नहीं डालेंगे, नहीं मिठाई गीला हो सकता, इसीलिए आप थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के इसे गूँथ लें इस तरीके से। एक साथ सारा दूध ना डालें, नहीं आपकी मिठाई गीली हो जाएगी तो बनेगी नहीं अच्छे से। अब इसे हम गूँथेंगे, आटा जैसे बनाते हैं आटा के जैसा अब इसे बना लेंगे इस तरीके से। आप देख सकते हैं आपकी मिठाई बिल्कुल पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। आप इस तरीके से बनाएंगे। मेहमान घर में आ रहे हैं, अगर कुछ नहीं समझ में आ रहा तो ये पाँच मिनट में आप ये मिठाई बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी मिठाई बनती है, आप इसे इस तरीके से बनाएंगे। अब ये गूँथ के कंप्लीट हो गया, देख सकते हैं इस तरीके से हम गूँथ लेंगे। अब एक थाली लेंगे, इसमें थोड़ा सा घी या रिफाइंड आप कुछ भी लगा सकते हैं। इस तरीके से आप रिफाइंड ही लगाएं, घी सर्दियों में जम जाता है। इस तरीके से अब इसे हम मिला लेंगे अच्छे से, थोड़ा सा गूँथ लेंगे जिससे मिठाई अच्छे से बन जाए। इस तरीके से आप देख सकते हैं। अब इसका मिठाई का शेप देंगे। इस तरीके से आप हाथ की मदद से इसे ऐसे रोल कर लें। आप रोल बना लें इस तरीके से मिठाई बनाने के लिए। बहुत ही आसान तरीका ये बनाने का। अब हथेलियों से इसे चिकना कर देंगे और हाथ का से शेप दे देंगे। अब यहाँ पे हम गरी का बुरादा डाल देंगे, इसमें दोनों साइड में अच्छे से डाल देंगे। दोनों साइड में अच्छे से डाल के अब इसे रोल पे चिपका देंगे अच्छे से बुरादा। इस तरीके से आप अच्छे से इसे चिपका लें, आपकी मिठाई बन गई है। अब इसका हम शेप देंगे। शेप देने के लिए आप एक अलग बर्तन में खाली कर लीजिए, हटा के इस तरीके से। अब इसे कट कर लेंगे। है ना, पाँच मिनट में बनने वाली मिठाई, वो भी बिना गैस जलाए आप बना सकते हैं। आप मिठाई का टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही अच्छी मिठाई बनी है। आप इस तरीके से बना सकते हैं, बहुत ही आसान तरीका है मिठाई बनाने का। अब सारा काट के हम कंप्लीट करेंगे। आप देख सकते हैं कितना आसान तरीका, अभी बिना गैस जलाए मिठाई बनाने का। अब इसे थोड़ा सा हम डेकोरेट करेंगे मार्केट जैसा, इसमें टेस्ट देने के लिए और लुक देंगे इस तरीके से। अब हम सर्व करेंगे। आप देख सकते हैं कितना टेस्टी मिठाई बन के तैयार हुआ। आप बनाएँगे तो आपको पता चलेगा, बहुत टेस्टी मिठाई लगती। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप इस तरीके से बना सकते हैं। आपका अगर कोई चैलेंज मिला हो तो आप बना के इस तरीके से दिखा सकते हैं। अब आपको इसका हम टेक्सचर दिखा रहे हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे बन के तैयार हुआ, तोड़ के दिखा रहे हैं आपको। आप देख सकते हैं बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली मिठाई, इतना टेस्टी मिठाई बन के तैयार हुआ है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो दोस्तों के साथ, फैमिली के साथ शेयर करें।